हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? I hope so कि आप सब अच्छे होंगे। Exam point में आप लोग का स्वागत है। Exam point की तरफ से आप लोगों के मांग पर बिहार स्पेशल शुरू कर दिया गया है 67 bpsc cdpo PT examination के लिए। बिहार स्पेशल में मैंने आप लोग के लिए दो वीडियो बना दिया है, जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं देखे हैं वो वीडियो जाके जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है पीटी एग्जामिनेशन को खास करके लेके, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको विषय सूची दिखा देती हूँ कि मैं बिहार स्पेशल पीटी एग्जामिनेशन में क्या-क्या मैं आपको कवर करवा दूंगी। तो आप एक बार विषय सूची देख लीजिए और मैं आपको बता देती हूँ, इस जितने भी मैं आपको बताने वाली हूँ सब मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं। पीटी एग्जामिनेशन के लिए मैंने तैयार किया था, वो सारे के सारे हैंड रिटन नोट्स में आपको बता, बताया जाएगा। तो देख लीजिए विषय सूची यही है, यही पूरा का पूरा विषय सूची मैं आपको बताने वाली हूँ 67 बीपीएससी को लेकर, और उसके अलावा कुछ कुछ और पॉइंट्स मैं इसमें ऐड करते जरूर जाऊंगी, ठीक है। तो इन्हीं विषय सूची में से आज के सेशन में मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन उठाया है जिसका नाम है बिहार में महत्वपूर्ण आॅपरेशन। देखिए, जैसे कि मैं इसके, इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको मैं समझा देती हूँ। देखिए, बिहार में जैसे महत्वपूर्ण आॅपरेशन है, यानी कि जैसे कि आपको पता है बहुत सारे आॅपरेशन चलाए गए थे, जैसे कि आपको पता है जैसे श्वेत क्रांति आई थी, ठीक है, श्वेत क्रांति दूध के लिए आई थी, फ्लड वगैरह वाला जो आया था, फिर बहुत सारे रजत क्रांति आई थी अंडा के लिए। उसी तरीके से कुछ ऐसे, और उसके अलावा केंद्र सरकार के द्वारा महत्वपूर्ण, अ, टाइम पे अलग-अलग आॅपरेशन करके अलग-अलग चीजों को बांटा गया है, ठीक है। उसी तरीके से बिहार में भी बहुत महत्वपूर्ण आॅपरेशन हुए हैं, जिस आॅपरेशन से लोगों को, लोगों को बचाने के लिए किया गया है, ठीक है, यानी कि समाज को सुधार करने के लिए भी, और उससे जो हानि हो रहा है देश को या फिर राज्य को या फिर राज्य के लोगों को, उसको बचाने के लिए हुआ है। ये बिहार में जो महत्वपूर्ण आॅपरेशन है, इससे एक क्वेश्चन आपका फिक्स्ड है, आपको पूछा ही जाता है बीपीएससी में एग्जाम। आप देख लीजिएगा प्रीवियस के क्वेश्चन बैंक उठा के आपको पता चल जाएगा। हो सकता है दो साल नहीं पूछा होगा, दो साल पहले पूछा होगा, लेकिन आपको पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही छोटा सा है, आप एक नज़र डाल दीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा ये। तो एक एक चीज को आपको समझना होगा, क्योंकि आपको पता है बीपीएससी आप रेगुलर हो जाने की वजह से बहुत टफ हो गई है, क्योंकि हर साल बीपीएससी ले रही है। सबसे ज़्यादा आपको पता है इस बार फॉर्म फिलअप हुआ है साढ़े छः, लगभग आप समझ लीजिए साढ़े छः, साढ़े छः लाख स्टूडेंट पीटी एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं, यानी कि पहले से बहुत ज़्यादा ही लोग इस बार फॉर्म फिलअप कर दिए हैं। तो इसकी वजह सिर्फ एक है कि बीपीएससी अब रेगुलर हो गई है, हर साल बीपीएससी एग्जामिनेशन ले रही है, जिसके वजह से लोगों को, यानी जो स्टूडेंट हैं उनको लग रहा है कि बीपीएससी की तैयारी करने में एक से डेढ़ साल में उनका निकल जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसलिए बीपीएससी की तरफ उन सबका रुख आ गया है। तो आपका हर एक चीज़ पे कमांड होना चाहिए। मैंने आपको कहा था, जो भी मेरे से जुड़े हुए मैंने उनको कहा था शॉर्टकट में मत जाइए, ठीक है, शॉर्टकट हमको उतना ही पढ़ना है जितना ज़रूरत है, वो तो ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ों भी ऐसे हैं जो आपको आपके नज़र में होना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ आपको उन सब में से अलग करती है वही है जो आपको अलग एक नज़र बना कर रखना है। यानी कि जो सबको पता है वो तो आपको पता ही है, लेकिन जो सबको नहीं पता है वो आपको पता होना चाहिए, तब जाकर आप बीपीएससी में अच्छे से अच्छे सीट आप ले सकते हैं, अच्छे से अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो मेरे हैंड रिटन नोट्स में मैं आज के सेशन में बिहार के महत्वपूर्ण आॅपरेशन के बारे में बताने वाली हूँ। मुश्किल से 10 ऐसे ऑपरेशन हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है जिससे बिहार के लोगों, बिहार राज्य को बचाने के लिए चलाया गया था। तो सबसे पहला जो है देखिए ऑपरेशन धनवंतरी। तो धनवंतरी देखिए, धनवंतरी देखिए आपको पता है धनवंतरी एक देवता भी है, किसके? तो जड़ी बूटी के देवता को धनवंतरी के देवता माना जाता है, ठीक है। तो देखिए ऑपरेशन धनवंतरी आखिर बिहार में क्यों चलाया गया, और सबसे पहले मैं बता देती हूँ, मैं बुक में भी दिखा दूंगी, बिहार बीपीएससी एग्जामिनेशन के लिए, पीटी एग्जामिनेशन के लिए एक बिहार में स्पेशल बुक है, मिनी सी बुक है, उसमें भी ये दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए ऑपरेशन धनवंतरी, ये आपके मेंस एग्जामिनेशन में भी क्वेश्चन एक दो बार रिपीट कर दिया गया है, मतलब घुमा के क्वेश्चन पूछा गया है। आप लोग अच्छे से देखिएगा आज के सेशन में, तब आपको पता चल जाएगा। तो देखिए ऑपरेशन धनवंतरी आखिर चलाया क्यों गया बिहार में? तो देखिए ऑपरेशन धनवंतरी के तहत जो काम हुआ बिहार में कि राज्य के व्यापक अवैध तथा नकली दवाएं पर नियंत्रण करने के लिए। आप कभी कभी देखे होंगे छापा पड़ता है, दवाई वगैरह कारखाने में छापा पड़ता है, तो वो जो छापा पड़ता है उसका एक नाम रखा गया ऑपरेशन धनवंतरी। ऑपरेशन धनवंतरी के टैग से ही पेपर तैयार की जाती है और वहाँ जो राज्य में जो व्यापक अवैध तरीके से जो नकली दवाएं बन रहे उसको नियंत्रण करने, रोक लगाने के लिए ऑपरेशन धनवंतरी चलाया गया था बिहार में, ठीक है। तो एक हम लोगों ने देख लिया। दूसरा देख लीजिए ऑपरेशन कमीबंग, ठीक है। कमीबंग जो था वो राज्य के डुमरिया में हुए भीषण नरसंहार के आरोपियों को पकड़ने के लिए। देखिए जो पीछे के टाइम में यानी इतिहास में एक बहुत ही डुमरिया एक जगह है बिहार में, राज, बिहार के राज्य में, वहां पर एक नरसंहार हुआ था, बहुत ही भीषण नरसंहार हुआ था। उन्हीं को आरोपियों सबको पकड़ने के लिए बिहार राज्य ने ऑपरेशन कमीबंग चलाया था और उनके जरिए पकड़कर लोगों को सजा दिलवाए थे, ठीक है। फिर अगला देख लीजिए ऑपरेशन ब्लैक पैंथर, ठीक है। ऑपरेशन ब्लैक पैंथर क्या है? तो देखिए राज्य के पश्चिमी चंपारण में व्यापक दस्यु समस्या को समाप्ति एवं नक्सलियों को उन्मूलन के लिए, ठीक है। यहाँ पे तो आपको साफ समझ में आ गया होगा कि ऑपरेशन ब्लैक पैंथर बिहार में क्यों चला, ठीक है। तो देखिए आप, आपको पता है चम, चंपारण दो भागों में बटा हुआ है, एक पूर्वी चंपारण, एक पश्चिमी चंपारण। तो यहाँ ध्यान देना है पश्चिमी चंपारण में जो व्यापक दस्यु जो समस्या थी यानी नक्सलियों को जो समस्या हो रही थी उनको उन्मूलन हेतु ये ऑपरेशन ब्लैक पैंथर बिहार राज्य के द्वारा चलाया गया है। अब देखिए अगला जो है operation task force. Operation task force क्या था? नक्सलियों को उन्मूलन हेतु ही चलाया गया था। अब देखिए एक और इम्पोर्टेंट नाम आ रहा है, आप लोगों ने सुना भी होगा, ऑपरेशन टोडरमल।
टोडरमल कौन थे तो आपको पता है नवरत्नों में से एक थे अकबर के, ठीक है। तो ऑपरेशन टोडरमल क्यों, तो देखिए टोडरमल जो थे नवरत्नों में से वो भूमि सुधार में काम करते थे, तो यहाँ भी बिहार सरकार ने भूमि सुधार से रिलेटेड ही काम करने के लिए ऑपरेशन चलाया है। तो देखिए ऑपरेशन टोडरमल जो चला था वो राज्य में भूमि सुधार कार्यक्रम को तीव्रता लाने व भूमिहीनों को समुचित भूमि का वितरण हेतु ऑपरेशन टोडरमल के जरिए किया गया। यानी भूमि सुधार करने के लिए उसमें बहुत तेजी से सुधार हो, इसके लिए ऑपरेशन टोडरमल का एक स्थापना की गई। उसमें बहुत सारे लोगों को लगाया गया और जो जो भूमिहीन थे उन्हें भूमि वितरण किया गया और जिनके पास ज़्यादा भूमि थी, जो अवैध भूमि रखे हुए थे, उनसे लिया गया, ठीक है। तो ये किसके द्वारा हुआ, तो ऑपरेशन टोडरमल, ठीक है। आपने कई बार मोबाइल, अपने पेपर में, टीवी में या फिर अपने मोबाइल में देखा होगा, जब भी कुछ ऐसा ऑपरेशन चलता है तो उसका एक नाम रख दिया जाता है ताकि वो उस उसके जरिए वो अच्छे से पेपर वगैरह तैयार कर सकें, उनको ईजिली होता है, उस नाम के जरिए बहुत लोग जान पाए, इस तरीके से एक नाम दिया जाता है। ये ये मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, आपको पता ही होगा। अब देखिए ऑपरेशन जगुआर। ऑपरेशन जगुआर के हुआ था अंग प्रदेश एवं कोसी अंचल के दियारा में अपराधियों को सफाया हेतु चलाया गया था, ठीक है। ये भी ज्यादा करके देखिए बिहार में हो रहा है और या तो नक्सली के लिए हो रहा है या फिर अपराधियों के लिए हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑपरेशन उजाला। देखिए ऑपरेशन उजाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए राज्य में मुजफ्फरपुर जिले में कलेक्टर व जिला मजिस्ट्रेट राजवल्ला वर्मा द्वारा वैश्यालय को समाप्त करने के लिए चलाया गया था। देखिए एक टाइम था जब मुजफ्फरपुर में वैश्यालय हुआ करते थे, ठीक है। अभी है कि नहीं ये मुझे नहीं पता, ठीक है, मैंने भी पढ़ा है इसके बारे में, मैं उतना ज़्यादा नहीं जानती हूँ, ठीक है। एक वैश्यालय हुआ करता था मुजफ्फरपुर में, वहां पर उनको उन्मूलन यानी वो वैश्यालय को हटाने के लिए जिले के कलेक्टर और मजिस्ट्रेट जिनका नाम राजबल्ला है, देखिए यहाँ लिखा भी है राजबल्ला वर्मा के द्वारा उस वैश्यालय को समाप्त करने के लिए ऑपरेशन उजाला चलाया गया। उजाला, उजाला से तो आपको समझ में आ रहा है, नई चीज नई दिशा, ठीक है। तो ये ऑपरेशन चलाया गया था बिहार सरकार के द्वारा मुजफ्फरपुर जिले में, वहां के मजिस्ट्रेट और कलेक्टर द्वारा मिलकर जो वैश्यालय चल रहे थे उनको समाप्त करने के लिए, ठीक है। अब अगला देख लीजिए, दो और है, दो तीन, ऑपरेशन मानसून, ठीक है। ऑपरेशन मानसून क्यों है, तो देखिए मानसून है तो जाहिर सी बात है जलवायु से रिलेटेड होगा। तो देखिए संरक्षित वनों को अवैध शिकार से रोकने के लिए, आपको पता है अभी बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग कारखाने खोलने के लिए पेड़ों को लगातार काटा जा रहा है, बहुत तेजी से कट रहे थे। अभी तो थोड़ा सा स्थायी हो गया है, रुक गया है, ठीक है, लेकिन बहुत तेजी से कट रहे थे। और जब भी पेड़ों से अगर रिलेटेड आए तो सुंदरलाल बहुगुणा को मत भूलिएगा। सुंदरलाल बहुगुणा जी आपको पता है चिपको आंदोलन, चिपको मूवमेंट, चिपको आंदोलन, उनको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ऑपरेशन मानसून जो चलाया गया था बिहार में, एक तरीके से चलाया गया था वो था संरक्षित वनों को अवैध शिकार से रोकने के लिए, ठीक है। जो अवैध शिकार शिकार हो रहे थे, जो वन थे, कट रहे थे, जैसे चंदन की लकड़ी, आपको पता है चंदन के लकड़ी को ज़्यादा करके आपको पता है ट्रांसपोर्ट वगैरह किया जाता है चोरी छुपे, तो उन सबको ऑपरेशन मानसून के जरिए पकड़ा गया और रोक लगाया गया था। अब देखिए ऑपरेशन फ्लड, मैंने स्टार्टिंग में ही इनका नाम लिया था, ऑपरेशन फ्लड दूध क्रांति के हेतु चलाया गया था, ठीक है। दूध क्रांति जो हो रही थी उसका नाम था ऑपरेशन फ्लड। आपको पता है कुरियन नाम के जो व्यक्ति हैं उन्होंने श्वेत क्रांति लाया था दूध के लिए, आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। अब देखिए ऑपरेशन चाणक्य, चाणक्य के बारे में तो आपको सबको पता ही होगा, नाम से ही पता चल गया होगा। तो देखिए चाणक्य के ऑपरेशन क्यों चलाया गया, तो बिहार में दैनिक उपयोग के वस्तुओं में की जा रही मिलावट को समाप्त करने हेतु चलाया गया। दैनिक उपयोग, दैनिक उपयोग मतलब आप डेली जो रोजमर्रा की जिंदगी में आप यूज करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल सबका जो मनपसंद है मैगी, कोल्ड ड्रिंक, चिप्स, ये सब जो है फास्ट फूड वगैरह जो है थोड़ा बहुत जो हम लोग पढ़ने उढ़ने के टाइम पे खा पी लेते हैं, तो वो ऑपरेशन चाणक्य के द्वारा चलाया गया था, जिसमें मिलावटी सामान जो मिलाया जा रहा था उसके लिए। आपने देखा होगा दिवाली के टाइम पे ज़्यादा करके मिठाई के दुकान में छापा मारा जाता है। वजह क्यों? क्योंकि सब लोग क्या करते हैं, खोआ का जगह गलत चीज़ मिला देते हैं जिससे बीमार हो जाते हैं लोग और मिठाई खा के, तो छापा मारा जाता है और उसको फैसी के द्वारा एकदम कंप्लीट चेकअप होती है कि वो सही है कि नहीं है, बाजार में उतारा जा सकता है या नहीं उतारा जा सकता है, उसके बाद उसका उसको उतारने का फैसला किया जाता है। तो ये सब जो होता है ऑपरेशन चाणक्य के द्वारा किया जाता है बिहार में, कि जो दैनिक चीज़ है उसमें जो मिलावट हो रही है, क्या उसमें मिलावट है नहीं है, इसकी जांच परख की जाती है, फिर उसे मार्केट में भेजा जाता है। अभी हाल फिलहाल में आपने मैगी पर भी देखा होगा, बहुत ही हो हल्ला था मैगी को लेकर, उसमें भी जांच परख करने के बाद फिर उसे अच्छे से चलाने की अनुमति दे दी गई। तो यही था आज के सेशन में जो मेरा बताने का उद्देश्य था आज के सेशन में कि बिहार के जो महत्वपूर्ण आॅपरेशन हुए हैं उसको आप भूलने की ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत थोड़ा सा है, जैसे कि मैंने तीन, तीन छः और लगभग दस, ठीक है, दस, दस तो दस ही ऐसे ऑपरेशन हुए हैं। एक नज़र आप देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। दो तीन तो आपको ऐसे ही टोडरमल के नाम से भूमि वाला याद हो जाएगा, उजाला के नाम से वैश्यालय को समाप्त करना, धनवंतरी के नाम से नक्सली नकली दवाइयों के नाम पे हो जाएगा, और यहाँ पे फ्लड दूध के लिए हो जाएगा, मानसून से सुरक्षित ये, ये वनों के लिए हो जाएगा, अचानक के लिए। तो ही तीन आपको याद करना पड़ेगा, बल्कि नहीं तो फिर एक से दो जो है आपको थोड़ा सा हार्ड है उसको थोड़ा देखना पड़ेगा, बाकी जो एक बार आप पढ़िएगा तो आपको याद हो जाएगा। तो आज के सेशन में जो मेरा उद्देश्य था आपको ये बताना कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है ये, इसको भी एक नज़र जरूर देखिएगा। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं बुक में भी दिखा दूंगी, तो देखिए ये बीपीएससी के पीटी एग्जामिनेशन के लिए मैंने बहुत ही मिनी बुक बनाया था बिहार के लिए, ठीक है, इसमें हर चीज़ बिहार के बारे में दिया हुआ है। तो जब ही जो भी स्टूडेंट के पास ये बुक है पेज नंबर 90 निकालिएगा और 90 निकालने के बाद जब इस साइड में देखिएगा बिहार के महत्वपूर्ण आॅपरेशन, देखिए ये वही चीज़ है जो मैंने अपने हैंड रिटन नोट्स में लिखे हैं, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि यही चीज़ बिहार, बिहार में ऐसे ही कुछ चलाए गए थे आॅपरेशन और ये बुक में भी मेंशन कर दिया गया। ये मिनी जो बुक है बिहार में, बिहार स्पेशल के लिए है और ये फ्लिपकार्ट अमेजोन पे नहीं मिलेगा, इसलिए दिमाग मत लगाइएगा, फ्लिपकार्ट अमेजोन पे बिल्कुल अवेलेबल नहीं है। ये आपको अभी पटना के किसी स्टॉल पे मिल जाएगा या फिर आपकी जिस भी जहाँ जहाँ भी रहते हैं वहाँ ये बुक दिखाइएगा। अगर ये अवेलेबल होगा तो आपको दे दिया जाएगा, नहीं होगा तो आपसे मंगवा लिया जाएगा, ठीक है, मंगा दिया जाएगा। स्पर्धा पब्लिकेशन की ये बुक है, देख लीजिए इसी तरीके से दिखेगा। हो सकता है कलर चेंज हो गया होगा, पी पीला का जगह लाल, लाल की जगह हरा हो गया होगा, लेकिन यही होगा, ठीक है। तो ये बिहार से रिलेटेड पीटी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही अच्छी बुक है। मैं आपको बता देती हूँ, मैंने एक स्टूडेंट थे उनका मैंने इंटरव्यू देख रही थी, जब bpsc pt examination क्वालिफाई किए उन्होंने, तो उनका इंटरव्यू देख रहे थे। इस बुक का जिक्र उन्होंने बार बार किया है अपने इंटरव्यू में। उन्होंने कहा कि जब मैं ट्रेन में सफ़र करता था तो ये मिनी बुक लेकर चलता था और ये मैं आराम से ट्रेन में इसको बैठ के पढ़ सकता हूँ, क्योंकि बहुत ही पतली और मिनी बुक थी और बिहार के बारे में हर एक जानकारी दी हुई थी, तो मुझे रिविजन करने में आसानी होती थी। तो इसी के लिए आप एक समझ लीजिए पॉकेट डिक्शनरी के रूप में आप इसको लेके भी कैरी कर सकते हैं। तो आज के सेशन में बस इतना ही। और आप, आपको कैसा लगता है ये वीडियो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्या इसे आगे रखा जाए नहीं रखा जाए ये भी मुझे बताइएगा, क्या गलत है सही है सब कुछ मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। और देख लीजिए यही विषय सूची है, इनमें से ही कुछ फिर से नया एक टॉपिक उठाकर मैं आप लोगों के लिए बताऊंगी। और जितने भी टॉपिक रहेंगे हर चीज़ मेरे हैंड रिटन नोट्स में रहेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नए टॉपिक के साथ, बिहार के नए रोमांचक हर एक टॉपिक के साथ कि क्या-क्या हुआ है बिहार में, और फिर पीटी एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के साथ। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.